Hello दोस्तों, delicious भोजन में स्वागत है आपका। आज हम बनाएंगे आटे का हलवा यानी कि kada prasad. तो बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले इसके लिए चाहिए, prasad बनाने के लिए हमें चाहिए आटा और घी। सबसे पहले हम इसका शीरा बना लेंगे। 2 कप पानी लिया है मैंने। गैस को ऑन कर देते हैं और रख देते हैं। पानी हमारा ज़रा सा गर्म हो गया है। इसी कप से 1 कप चीनी भी डाल देंगे हम। हमें चाशनी नहीं बनानी है, सिर्फ चीनी और पानी का घोल तैयार करना है। इसे हम एक उबाल आने तक, चीनी और पानी को अच्छे से घुल जाने तक उबाल लेंगे। उबलना शुरू हो गया है। शीरा हमारा अभी चीनी अच्छे से घुली नहीं है, अच्छे से घुल जाएगी तब तक हम इसे उबालेंगे। शीरा हमारा उबल गया है, अब हम इसे हटा देंगे क्योंकि हमें कोई चाशनी नहीं बनानी है तार वाली, बस हमें इसे घोल बनाना है, घोल तैयार करना है। इसी कप से हम 1 कप घी भी डालेंगे। सबसे पहले घी डालेंगे हम अच्छे से। घी थोड़ा पिघलता है गया है। इसी कप से 1 कप आटा हम डाल देते हैं, गेहूं का आटा है, और इसे अच्छे से मिलाते हुए चलाते हुए हम पकाएंगे। इसे हमें बिल्कुल लो फ्लेम पे पकाना है, हाई फ्लेम बिल्कुल नहीं करना है। बहुत धीमी आंच पे धीरे धीरे पकाना है। अगर तेज़ आंच करेंगे तो आटा हमारा जल जाएगा।
इसी तरह चलाते हुए हमें इसे पकाना है। जब हलवा हमारा पकने लगेगा तो इसमें से बहुत अच्छी भीनी भीनी सी खुशबू आने लगेगी। अगर तेज़ आंच रहेगा तो फिर ये काला काला हो जाएगा, इसीलिए हमें बिल्कुल धीमी आंच पे पकाना है। तब तक पकाना है जब तक ये दानेदार ना हो जाए। आटा हमारा हो गया है, देखिए बिल्कुल दानेदार। ये देखिए कढ़ाई में दाना दाना दिख रहा है, बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। ये देखिए कलर चेंज कर चुका है ये। इसे छोड़ना बिल्कुल नहीं है, कंटिन्यू चलाते रहना है। अब हम ये जो शीरा हमने बना के रखा है इसे भी डालेंगे धीरे धीरे। फ्लेम को बिल्कुल कम रखिएगा, नहीं तो ये ऊपर उछलता है। अभी ये आपको गीला लग रहा है, तो चलाते और पकाते हुए धीरे धीरे सूखा हो जाएगा। इस टाइम पे बिल्कुल हमें छोड़ना नहीं है, कंटिन्यू चलाते रहना है। ये देखिए धीरे धीरे सूख रहा है। बहुत ही आसानी से, बहुत ही ईज़िली ये पक जाता है। बहुत कम टाइम में बनने वाला है ये prashad. इसमें हमें किसी ड्राई फ्रूट की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, आप चाहें तो डाल लें। इसे हमें कंटिन्यू चलाते रहना है। ये देखिए कढ़ाई छोड़ चुका है। अब धीरे धीरे इसमें से घी बाहर आ रहा है। देखिए कढ़ाई में घी बाहर आने लगा है धीरे धीरे। ये देखिए, और हमें चलाते रहना है, छोड़ना नहीं है बिल्कुल। हलवा हमारा बनके तैयार हो गया है। ये देखिए, देखिए बहुत अच्छे से बनके तैयार हुआ है। अब हम इसे पलट लेते हैं। देखिए बिल्कुल कढ़ाई में चिपका नहीं है, इतना बढ़िया बना है।
हलवा हमारा बनकर तैयार हो गया है बहुत अच्छे से। ये देखिए बहुत अच्छे से बना है, बहुत आसानी से बन जाता है। आप एक बार ज़रूर बनाएं इस तरह से kada prasad, बहुत बढ़िया होता है। वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें। ये रेसिपी आपको कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।